कुरोना वाइरस का रीवा में कोहराम हुआ प्रारम गुद्वार और गुरुवार को जहां 4-4 पैसंट संक्रमित पाए गए थे उसके बाद मशीन खराब हो गई या कर दी गई यह एक बड़ा सवाल तो था ही जिसको लेकर रीवा कलेक्टर ने नोटिस भी जारी की थी जाच रिपोर्ट जबलपुर भेजी जाने लगी जिसमें देरी लगने लगी इसको लेकर स्वास्ट व्राग ने थोड़ी राहत की सांस लिए इसी दोरान संजय गांधी अस्पताल में कॉरंट्वाइन तनीशा सिंगल को अस्पताल प्रतासन ने घर पहुंचा दिया जबकि उसकी जाच रिपोर्ट जबलपुर गई हुई थी पुरानी जाच रिपोर्ट में विवा लगाता संक्रमित निकल रही थी तनीशा के घर पहुंचते ही जाच रिपोर्ट आई जिसमें वह संक्रमित पाई गई वहीं दस अन्य लोग भी जाच रिपोर्ट में संक्रमित पाई गई जिसको लेकर रीवा के प्रसासनिक अमले में भारी बैचैनी फैल गई तक काली प्रसासने कमला हरकत में आया लोगों को कुरंटाइन करने की प्रक्रिया को प्रारम कर दिया गया है देर रात रिपोर्ट आने का ठोस कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है आकिर स्वास्विवाग ऐसा क्यों कर रहा है अब संकर्मित मरीजों की संक्या 25 हो गई है सीधा सा अर्थ रिवा रेड जोन में रिवा शहर की इस्थिती दिन में ऐसी होती है देखकर लगता है कोरोना वैरस नाम की बिमारी रिवा में है ही नहीं जबकि मरीजों की तादात रोज बढ़ रही है नियूत नेटवर्च टुड़े की टीम रिवा के लोगों से अपील करती है घर पे रहिए सुरक्षित रहिए कोरोना का संक्रमाण रिवा में काफी तेजी से फैल रहा है अपने घर पर रहिए सुरक्षित रहिए कुरोना से पच्छे का यहीं एक मात्र इलाज है अभी तक हमने ये करके दिखाया है अपना तोहर तोहर ख्यार रखिए अपने मेजबान जीशान जावेद को दीजिए जाज़त नमस्कार